मैंने अपनी क्लासेस Teachmint पे शिफ्ट करी, क्योंकि अपने सपने थोड़े बड़े हैं। मैं आठ साल से सोच रहा था कि अपने खुद के लेक्चर्स का एक पैकेज बनाऊँ और Teachmint के लाइव क्लास रिकॉर्डिंग फीचर्स की वजह से लगभग एक साल में हर टॉपिक का कोर्स बनके तैयार है। अब मेरे स्टूडेंट्स पुराने या मिस लेक्चर देख सकते हैं और जिन्हें चाहिए वो बस रिकॉर्डेड लेक्चर्स के पैकेज ले सकते हैं। गुप्ता ट्यूटोरियल्स ब्रांड बन रहा है। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का number one teaching app.
Hello everyone, welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस यहाँ पर एक और बेहतरीन अपडेट है आप सभी लोगों के लिए PGCIL की तरफ से। गाइस बहुत सारे कैंडिडेट्स ये परेशान थे, NR2 का रिक्रूटमेंट कैंसिल होने के बाद बहुत सारे कैंडिडेट्स ये कह रहे थे सर हमने सिर्फ NR2 का फॉर्म डाला है और अब रिक्रूटमेंट कैंसिल हो गई है, तो NR2 की भी रिक्रूटमेंट बहुत ही जल्द आएगी। फिलहाल दोस्तों PGCIL के एक और रीजन में रिक्रूटमेंट आउट हो चुकी है और ये रिक्रूटमेंट है दोस्तों PGCIL NER की तरफ से। गाइज हम हैं PGCIL की ऑफिशियल वेबसाइट पे और जैसे ही कैरियर सेक्शन में हम NER recruitment में आते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों recruitment for the post of diploma trainee, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे recruitment for the post of diploma trainee electrical civil and electronics junior officer trainee HR। यहाँ पे दोस्तों इलेक्ट्रिकल, सिविल और इलेक्ट्रॉनिक्स तीन ट्रेड के लिए यहाँ पर वैकेंसियाँ आउट हो गई हैं और यहाँ पर पहली बार इस, इस बार इस बार की जो वैकेंसी उसमें पहली बार इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए भी वैकेंसी आई हुई है। इससे पहले इलेक्ट्रॉनिक्स की वैकेंसी आती थी लेकिन अभी इस रिक्रूटमेंट में पहली बार आई है। चलिए इसकी फुल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं और आपको बताते हैं किन किन क्षेत्रों में वैकेंसियाँ आई हुई हैं और कहाँ का एग्जाम सेंटर है और अप्लाई करने के इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, इन सारी चीज़ों के बारे में विस्तार में बात करेंगे। इससे पहले अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे गाइस मैंने पीडीएफ डाउनलोड कर लिया और आप देख सकते हैं इसका advertisement number N E R T S oblique two thousand twenty one oblique zero one, date चौबीस तारीख आज की ही डेट में, और recruitment for the post of diploma trainee electrical civil electronics and junior officer HR for northern eastern region. ये परमानेंट वैकेंसी है, पहले इस चीज़ को आप जान लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों अगर नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात कर लेते हैं तो डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल की टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 26 है, जिसमें यूआर की 10 है, ओबीसी की 6 है, एससी की 3 है, एसटी की सेवन सिक्स है, ईडब्ल्यूएस की 1 है, एक्स सर्विसमैन की 1 है और यहाँ पर एक्स सर्विसमैन की एक और दो दी है और पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा डिप्लोमा ट्रेनिंग सिविल की 8 वैकेंसी टोटल है, जिसमें यूआर की 2 है, ओबीसी की एक वन प्लस टू है और इसके बाद एससी की 1 है और एसटी की 2 है। डिप्लोमा ट्रेनिंग इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दोस्तों यहाँ पर 2 वैकेंसी है टोटल और इसके बाद जूनियर ऑफिसर ट्रेनिंग एचआर की यहाँ पर टोटल 1 वैकेंसी है। चलिए अब हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए सेम वही क्वालिफिकेशन इलेक्ट्रिकल वालों के लिए कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट डिप्लोमा होना चाहिए ईडब्ल्यूएस, जनरल और ओबीसी के लिए, और सिर्फ पास मार्किंग चाहिए SC ST PWD category के लिए। Higher technical qualification like M Tech, B, B Tech with और without diploma is not eligible. तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे एनआर टू के कैंसिल होने के बाद बहुत सारे कैंडिडेट्स ये कह रहे थे कि अब नया रिक्रूटमेंट आएगा जिसमें बीटेक अलाउ होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। एक आरटीआई है, ऑफिशियल आरटीआई हमारे पास एक कैंडिडेट द्वारा शेयर की गई है, उसकी भी वीडियो मैं जल्द बना दूंगा। उसमें ये बताया गया है कि PGCIL ने डिप्लोमा बीटेक को PGCIL ने बाहर क्यों किया है, तो इस चीज़ के बारे में भी हम डिस्कशन एक अदर वीडियो में कर लेंगे। और यहाँ पर सेम वही क्वालिफिकेशन जो अभी तक रही है डिप्लोमा ट्रेनिंग सिविल के लिए भी थ्री टाइम्स का डिप्लोमा मांगा हुआ है, सत्तर परसेंट जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के साथ होना चाहिए, और S C S T PWD category के लिए सिर्फ पासिंग मार्क होना चाहिए। और यहाँ पर तो नॉन टेक्निकल वैकेंसी की हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो जूनियर ऑफिसर ट्रेनिंग की एचआर की वैकेंसी है, जिसमें टू ईयर्स का एमबीए मांगा हुआ है एचआर में, ह्यूमन रिसोर्स में अगर आपने डिप्लो सॉरी ह्यूमन रिसोर्स से आपने एमबीए करके रखा हुआ है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन की दोस्तों, तो तीन साल का एज रिलैक्सेशन ओबीसी को मिलता है और एससी को पाँच साल का एज रिलैक्सेशन है। सिलेक्शन प्रोसेस पहले एग्जाम की तरह वैसे ही होने वाला है। डिप्लोमा ट्रेनिंग के लिए कंप्यूटर बेस्ड होगा, जिसमें 170 नंबर टोटल आएंगे, दो घंटे का पेपर होगा, 120 टेक्निकल होगा, 50 क्वेश्चन नॉन टेक्निकल के रहेंगे। और एचआर के लिए दोस्तों आपका एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, इसके बाद कंप्यूटर स्किल टेस्ट होगा, क्वालिफाइंग नेचर होता है। पार्ट वन में दोस्तों जो टेक्निकल का पेपर होगा वो सिर्फ टेक्निकल का होगा, पचास में जो नॉन टेक्निकल होगा उसमें vocabulary, verbal, comprehension, quantity aptitude, reasoning ability, ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। और जो पास होने के लिए मिनिमम चाहिए उसमें फोर्टी परसेंट चाहिए फर्स्ट पार्ट में और थर्टी परसेंट चाहिए सेकंड पार्ट में अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। पार्ट वन और पार्ट टू में सेपरेटली चाहिए, और रिजर्व कैटेगरी के लिए मिनिमम थर्टी परसेंट चाहिए फर्स्ट पार्ट में और ट्वेंटी फाइव परसेंट चाहिए सेकंड पार्ट में, सेपरेटली अलग अलग चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप में एक एक की बदौलत पास हो सकते हैं, आपको दोनों पार्ट में अच्छा स्कोर करना ही पड़ेगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो है कि टेस्ट सेंटर्स कहाँ पर है, तो अगरतला, ऐजवाल, दीमापुर, गुवाहाटी, इम्फाल, ईटानगर, शिलोंग, ये सारे आपके सेंटर होंगे, एग्जामिनेशन सेंटर होंगे। और यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं स्टाइपेंड की, तो पहले साल आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का स्टाइपेंड मिलने वाला पच्चीस हज़ार की बेसिक पर, और सेम यही स्टाइपेंड आपको जूनियर ऑफिसर एचआर पर मिलने वाला पच्चीस हज़ार की बेसिक पर। इसके बाद आपका जो एक साल तक आपको सत्ताईस हज़ार पाँच सौ मिलेगा, इसके बाद नेक्स्ट ईयर आपके पच्चीस हज़ार बेसिक पे जो भी आपका मंथली अलाउंसेस को लेके सैलरी बनेगी वो आपकी सैलरी रहेगी। आपको दोस्तों ढाई लाख का बॉन्ड है, एक साल का बॉन्ड होगा, इसमें ढाई लाख का बॉन्ड होता है यूआर और ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए दोस्तों, और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का बॉन्ड है। तीन सौ रुपये इसकी फॉर्म फीस है दोस्तों। अप्लाई करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो इन इन सब चीज़ों के लिए बिल्कुल भी निश्चिंत रहें। और अगर हम इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात कर लेते हैं, चौबीस सात से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है और चौदह अगस्त तक आप इसके फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और rate date of written test जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है इस पूरी वीडियो में will be notified separately on the website. तो बिल्कुल भी एक अलग डेट मिलने वाली है कि 22 अगस्त को आपका इसका पेपर नहीं होने वाला है। तो बिल्कुल जो भी कैंडिडेट अदर रीजन का फॉर्म भरे हैं, इस इस रीजन के भी फॉर्म को, एनईआर रीजन के भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि 22 अगस्त ये बात एकदम श्योर है, क्योंकि 14 अगस्त इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। तो ये बात बिल्कुल भी श्योर है कि आपकी जो इस रिक्रूटमेंट की जो एग्जाम डेट है वो 22 अगस्त नहीं होने वाली है, उससे ज़्यादा जा-, आगे जाने वाली है। सितंबर में आपका एग्जाम होने की संभावना है। फिलहाल इसके लिए नोटिफिकेशन आएगा। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आप सभी लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks watching this video, see you next time.